कि एक बात तो और स्पष्ट हो गई है समाने मुखमंद्री जी का भाषन परसों धौलपुर में हुआ और उस भाषन को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि समाने मुखमंद्री जी की नेता आधर्णिये शिर्मति सोने गानी जी नहीं है बल्कि उनकी नेता वो सुन्द्रा राजे सिंध्या जी है उनकी नेता सोनिया गानी जी नहीं है बल्कि उनकी नेता वो सुन्द्रा राजे सिंध्या जी है और एक तरफ ये कहा जा रहा है कि हमारी सरकार को गिराने का काम भाचपा कर रही थी दूसरी दरफ का जाता है कि सरकार को बचाने का काम वसंदर जी कर रही थी तो ये जो विरोधा भास है इसको समझाना चाहिए आप कहना क्या चाह रहे हैं ये स्पश्ट कर देना चाहिए आप सबको मालूम है सरकार बनने के बाद मैं परदेश का उपमुख मंत्री था परदेश रद्यक्ष था और 2020 में देश द्रो राष्ट द्रो के मुकदमे में मेरे पर कारवाय करने की कोशिश की गई थी अनेक ऐसे प्रकरण हुए और हम सब लोग और मैं सपश करना चाहता हूँ कि मैं हो हमारे कुछ साथी सरकार में नेत्रित परिवर्तन चाहते थे अपनी बात को लेकर हम दिली भी गए और अपनी बातों को रखा उसके बाद अखिल भारते कौंगे इस कमीटी ने लगतार चर्चाएं हुई और आज वो दुनिया में नहीं है स्वर्ग एहमद पठेल साब लेकिन उनके माद्यम से सब नेतों से मुलाकात हुई और एक कमीटी का गठन हुआ एाइसी सिने किया उसमें माखन साब बेनिः चपाल जी और एहमत पठेल जी सरज जी सॹवत और उस कमीटी का एक काम था और कमीटी जब गठन हुआ उस समें हम सब की बात सुन उनकर हमारी बातों को एकसेप्ट किया गया और एक रोड में अपतियार किया बहुत सारी बाते उसमें थी, मैं उसका उलेक नहीं करूँगा, लेकिन कमिटे का गठन हुआ, और उसके बात से